हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद। यो देख ले भाई झंडा का नीचे है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हमारा भाईचारा ये हमारी एकता। राम राम।
हम तो जो है ना सरकार से मांग करते हैं कि जिस तरीके से आपने मोर को और दूसरी चीज़ों को राष्ट्रीय पशु जो है ना आपने घोषित किया है, इसी तरीके से गाय को राष्ट्रीय पशु जो है ना घोषित करो। हाँ, इसको राष्ट्रीय पशु घोषित करो। हाँ, क्यों नहीं करते? इसलिए अगर ये कर देंगे तो फिर रोटी सिकनी बंद हो जाएगी।
मन तो आज तक भी हिंदू को देखे हिंदू खतरा में कहाँ से है ना किसी हॉस्पिटल में पाया मना कड़िया हिंदू खतरा में भाई ना कीड़े संतरे भी तीन चार नहीं हम ठाए अंड दिया ने अक्की भाई कड़िया अल्टरनेटर पा हो अक भाई इसके कीड़े सेब दे दिया शायद उसका थोड़ी एनर्जी आ जाए मार दिया बचा लो। हाँ भाई जिज्जा बन का जाओ था अगलिया का को मेरा बराना गाँव नु कहा बबलू तेरा जिज्जा आवा है। हाँ भाई अलग में डंडा नहीं चढ़ाया उल्टा भी तो मन्ना कह दिए।
Star Media Haryana देखने वाले भाई सारे दर्शकों ने मंजीत भारद्वाज की ओर तो राम राम। फिलहाल भाई फ्रेम में देखने लग रहे होगे हर धर्म तो मेरा गला भाईचारा खड़ा है। और थाने बेरा भाई नू में बहुत ज़्यादा दंगे चल रहे किसान महापंचायत करी गई है अनाज मंडी बास के अंदर। तो भाई खड़ा है बबलू और, और भी भाईचारा खड़ा है उनसे बातचीत करने की कोशिश करांगे। राम राम भाई साहब।
राम राम भाई राम राम।
नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
नमस्कार। अच्छा नहीं बताओ आज के उद्देश्य लेकर या जो पंचायत करी गई है के मुख्य उद्देश्य है इसका जो सारे जो छत्ती बिरादरी का भाईचारा इकट्ठा कराया गया है?
तो भाई ये जो भाईचारा बटड़ा हो रहा है जो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो आज बास गांव के अंदर जो इकट्ठा हो रहा है हिसार के अंदर, यो इसलिए इकट्ठा हो रहा है जो मेवात के अंदर जो घटना घटी है ना, जो संघ और ई आर एस के जो दल्ले हैं और जो बजरंग दल को नहीं, वो दलिया एक दल है इस देश के अंदर जिनकी संख्या 25-30 लाख है और जो संघ की संख्या 50-60 लाख, टोटल मार के 1 करोड़ हो गई है। ये देश में दंगे करवाना चाहूँ, लोगों ने भड़काऊँ कि भाई मेवात के अंदर हिंदू खतरा में, हिंदू खतरा में है, हिंदू मारने लग रहे, हिंदू मारने लग रहे हैं। वो हिंदू में खतरा में कौन है, बीजेपी की चड्डी खतरा में है, इनकी कुर्सी खतरा में है। हिंदू तो मैं हूँ भाई, मैं खड़ा हूँ आड़े, ये मुसलमान है ये खड़े आड़े, हम भाई किसान भी खड़ा है, सिख भी खड़ा है, ईसाई भी खड़ा है, सारे में हम तो खड़े हैं खतरा में कोई नहीं। मन तो आज तक भी हिंदू को देखे हिंदू खतरा में कहाँ से है ना किसी हॉस्पिटल में पाया मना कड़िया हिंदू खतरा में भाई ना कीड़े संतरे भी तीन चार नहीं हम ठाए अंड दिया ने अक्की भाई कड़िया अल्टरनेटर पा हो अक भाई इसके कीड़े सेब दे दिया शायद उसका थोड़ी एनर्जी आ जाए। तो भाई ये सत्ताधारी है कुर्सी खतरा में है, ये धर्म खतरा में कोई नहीं।
ये तो इनती नू में दंगा करवा दिया, पहला जो कोरोना था उसमें भी दंगे करवाए थे इनती, कोरोना वायरस न लेकर भाई तो बाहर था वहाँ अपना गला वायरस लिया वहाँ अरे भी बड़े बड़े नारे दे रहे।
तो वाह वाह तो बात है ना, जो मेवाती जो हमारे भाई है ना, जो नौवीं दसवीं सदी है, जो शताब्दी से वहीं बसे हुए हैं, उनने रोंगड़ियाँ कहाँ तो बाहर से आ रहे हैं, तो श्रीलंका से आए हुए हैं, पाकिस्तान से आए हुए हैं, इनके पास यहाँ का आधार कार्ड कैसे है फिर वो आधार कार्ड कैसे बने, तो फर्जी ज़मीन के ऊपर बैठे हैं। जब ये आज से हजारों साल पहला का मेवात के अंदर है तो अब फर्जी ज़मीन कहाँ से होगी? इनके बाप दादा की ज़मीन, इनकी खुद की ज़मीन है वो। हाँ भाई मेवात इनका है, देश खातर लड़े, इनकी, इनके, इनके बुजुर्गों ने कुर्बानी दी देश खातर। तो भाई इस देश का चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, सबका बराबर का योगदान है। ना हिंदू ठेकेदार है यहाँ का, ना मुसलमान है, ना कोई ईसाई है, कोई नड़ा ठेकेदार सारे बराबर का देश है भाई।
बिल्कुल इलेक्शन आने लग रहे हैं 2024 के हैं?
इलेक्शन आने दो हज़ार चौबीस की तैयारी चल रही है मेरे भाई, आपने देखा पुलवामा के अंदर है सीमा इधर का जो पाकिस्तान से आ रही है, अपना जो मुल्क की नहीं हुई, अपना देश की नहीं हुई, जो अपने पति की नहीं हुई, उसका तो इतना टीआरपी देने लग रही मीडिया चौबीस घंटे सीमा इधर सीमा इधर सीमा इधर दिखाने लग रही है। हाँ भाई, इन मेवात के अंदर देख लिया आपने। हाँ भाई, तुमरे भैया प्रोपगंडा चल रहा है सारा का सारा।
और ये तेरे घर तोड़ के सात सौ तिरपन घर तोड़ दिए गरीब का क्या कसूर है उसमें? उनकी लपेटन लग रहे।
तो भाई अगर जे सरकार में दम है ना, अगर जे संगी नुकाम सबके हाँ हाँ भाई सरकार नुकाम सबके सांझ ले हाँ हमने कोई टारगेट नहीं कर रहेगा तो उस मोनू मानेसरा तोड़ना कर जाए करने। हाँ भाई दो मर्डर केस चलने लग रहे उसके ऊपर, वो भी पी के ऊपर आके तो लाइव बोलने लग रहा है, मगर प्रशासन हो पाए नहीं रहा। अच्छा दुगला दोगली पंथी है। हाँ भाई और तो प्रशासन अगर कटड़ा खुई तो किसी बीस मिनट में कटड़ा टोई ले कर जा रहा है। तो मेरे भाई सारा का सारा फर्जी है। उस एक दो से ढाई सौ किलो का आदमी के नाम उसका, वो उनका मैं नू में जाऊँ मैं बात में जाऊँ हूँ, वो बिट्टू बजरंगी ढाई सौ किलो का आदमी है कोई किसी एंगल तो उसने अपनी जिंदगी में कभी मच्छर तक भी नहीं छेड़ा, मन तो लगता को नहीं। वो लोग गन भड़काने लग रहा है, मेवात वाले तो जिज्जे आने लग रहे हैं, तो भाई जिज्जे तो गए उड़ा है, दे दिया जिज्जे तो प्रसाद जाएगा, फिर रोन क्यों लग रहा है, अब दो घंटे पास रोन लग रहा है, वो जिज्जा हाय रे मार दिया बचा लो, मैंने मार दिया बचा लो। हाँ भाई जिज्जा बन का जाओ था अगले का को मेरा बराना गाँव नु कहा तोरा जिज्जा आवा है। हाँ भाई अलग में डंडा नहीं चढ़ाया उल्टा बिक तो मन कह दिए। तो मेरे भाई जो मेवात के अंदर दंगे हुए हैं वो मेवात यहाँ नहीं करे, उसके अंदर हरियाणा के भी थे, यूपी के भी थे और राजस्थान के भी थे, ये चारों तरफ से वहाँ इकट्ठे हुए थे शरारती तत्व। और मेवाती तोड़ था कौन, खुद प्रशासन कहने लग रहा है, पर मेवात के घर क्यों तोड़ने लग रहे हैं, समस्या तो समझ में को नहीं आ रही ना।
उन, उन गरीबा के कसूर है उनमें जिसकी देखा वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल होने लग रही है किसी को होटल तोड़ दी कि छोटी छोटी झुग्गी तोड़ दी छोटी छोटी रेडी लाया करते अपना परिवार का गुजर बसर कर रहे थे उनका क्या खोट उसमें उस खातर।
संघ की विचार बताता हूँ भाई मैं आपको, संघ है ना, मैं फोटो दिखाता हूँ, अशफाक उल्ला थोड़ा नज़दीक कर लियो। आपका कितने भी जो संघ का जो बैनर जो फोटो पाओगा ना, यो वो आदमी देश खातर अंग्रेजा टाइम पर फांसी टूटा था, बताया दूं इस देश ने। इस आदमी का संघ की कड़ियाँ भी विचारधारा में अपना फोटो मिलेगा, इनका बैनर पर चमकड़िया फोटो मिलेगा। क्योंकि अगर जो मुसलमानों ने अपना मानना है तो यो भाई कौन सा था। हाँ भाई तुमरे भाई इनका सर्वे ते प्रोपगंडा you रहा है, धर्म का नाम पर लोग गन भड़कावें, धर्म का नाम पर अपनी रोजी रोटी खावें, धर्म का नाम पर दंगे करावें। आप मुजफ्फरनगर में जाओ ना, वो भी तो करवा था इनने। हाँ भाई वहाँ भी तो करवा था इनने। आप उसके अंदर जाओ, आप गोदारा कांड करवाए इनने, हाँ भाई किराना कांड कराए इनने। नु बताओ ना कांड कहाँ नहीं करवाए यहाँ इनने, या तो इनकी दाल गली को नहीं, इनने एक पैंतीस भी कराया था न भाई एक प्लस पैंतीस किसान आंदोलन का टाइम पे। यो हमारा वो भाईचारा है, यो तो साझा भाईचारा है इनका, लूटनिया इस देश ने जो लूटन लग रहे हैं। और यो हमारा साझा संग्रह संझा भाईचारा जो इस देश ने कमा के खिलाफ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, जो इस देश का खेती है, जो खेती करा है, जो इस देश का पेट भरने लग रहा है, तो यो है भाई असली भाईचारा। ये तो काम का ही बढ़ाने लग रहे हैं। हाँ भाई मैं खड़े हैं हम चारों, हिंदू भी है मुस्लिम भी है सिख भी है, बताओ खतरा भाई साहब आपने मरता है, मन ने भी कोई नहीं खतरा, फिर खतरा है किसने तो बताओ ना, खतरा है किस रामजादा ने।
कोई खतरा नहीं है।
हाँ भाई
बिल्कुल बिल्कुल एक नारा लगा ज़ोर से।
तो सारे।
भारत माता की, भारत माता की।
जय हो, जय हो।
देखो भाई इस जगह जो अपना छत्ती जात का भाईचारा उस तो सबसे भटका है इंसानियत और ये भाई भी खड़े हैं बहुत बढ़िया बढ़िया।
ये तो सुन ले भाई, ये तो नारे में दिक्कत लावा है।
हाँ।
मर वाले भी हो वाले को सलाम मैं करूंगा, अगर जी सम्मान करना है ना। हाँ भाई, जय श्री राम को आलो, मेरे कुछ भी को आलो, सत श्री अकाल करो को आलो, मन तो एक परसेंट भी दिक्कत को नहीं, क्योंकि अगर जब मैं उसका अपना हूँ ना कहूँगा, हाँ भाई, मन तो एक परसेंट भी दिक्कत को नहीं होती ना।
बिल्कुल।
मेरी कड़ियाँ किताब में लिख रहा ना कुरान में लिख रहा ना गीता में लिख रहा क्या, ना कड़ियाँ किसी भाई गुरु ने लिख रहा क्या, कितने भी तो लिख रहा क्या।
बिल्कुल अपने
ये अपनी दुकानदारी चलाने का तेरे ऐसे ऐसे ढोंग चले जाओ है। आगे मुस्लिम भारत माता की जय कौन करें, फलान कौन करें, दकड़ा कौन करें, अरे हमें दिक्कत क्या है, हम इस झंडा के नीचे पर तो कुछ को भी हो, इस देश की शांति अमन रंदा हो ना, तो हम तो हिंदू मुस्लिमान कुछ भी जिंदाबाद को आलो, चाहे पाकिस्तान जिंदाबाद भी कह दें, अगर जिस देश में अ, अमन रंदा हो तो हमें दिखते को नहीं एक परसेंट भी।
बिल्कुल। बिल्कुल मालिक सबका एक ऐसा ही बाबा भी कहेगा जाली कि सबका मालिक एक है।
सबका मालिक एक है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हम सारे भाई भाई। हाँ भाई बिल्कुल है।
हाँ जी भाई साहब आपके क्या विचार रहेंगे
आज का जो ये प्रोग्राम है ये हरियाणा को ही नहीं बल्कि पूरे देश को इस बात का मैसेज देता है, संदेश देता है कि मुल्क अगर बच सकता है तो वह आपस के भाईचारे से बच सकता है।
बिल्कुल।
मुल्क के अंदर कोई दूसरी ऐसी चीज़ नहीं कि जो इसको बचाया जाए। चूँकि आज़ादी के मौके पर जब मुल्क आज़ाद हुआ, अंग्रेज़ों से मुल्क को छुड़ाया, तो उस वक्त तमाम लोगों ने मिल कर के आपस में एक भाईचारे की मिसाल पेश की थी और अंग्रेज़ों से डट कर के मुकाबला किया था।
ये वो भाईचारा देख लो।
उसी की बुनियाद पर ये मुल्क आज़ाद हुआ। अब इस आज़ादी को ख़त्म करना चाहते हैं लोग। ये आज़ादी ख़त्म ना हो, मुल्क का भाईचारा कायम रहे। अभी हमारे भाइयों के अंदर, हमारे हिंदू भाइयों के अंदर और मुसलमान भाइयों के अंदर, सिखों के अंदर, ईसाइयों के अंदर आपस में फूट डालने का जो इन्होंने काम किया, आपस में कभी उसको लड़ा दिया, कभी उसको लड़ा दिया, कभी उसके ख़िलाफ़ जो है ना बोलना शुरू कर दिया, कभी लव जिहाद के बारे में कि तुम मुसलमानों की लड़कियों को लेकर के आओ तुम्हें इतने पैसे देंगे। ऐसी ऐसे ही जो है ना तरह तरह के शोशे मुस्तकिल ये छोड़ते रहते हैं। ये इनकी बहुत अच्छी हरकत है। तो इसीलिए आज ये प्रोग्राम किया गया है भारतीय किसान यूनियन की तरफ से कि ये भाईचारा कायम रहे और जो फ़िरका परस्त ताकतें हैं, जो मुल्क के ताने बाने को तोड़ना चाहते हैं, उनकी आवाज़ जो है दब जाए और प्यार मोहब्बत के साथ हर एक इंसान इस मुल्क के अंदर रहे और हर एक इंसान जो है अपने धर्म के अनुसार खुल करके ज़िंदगी गुजार सके। यही संदेश इस प्रोग्राम के ज़रिए से देना चाहते हैं। और जो नूह की घटना है उसमें जिन्होंने वहाँ दोष किया है, जो दोषी हैं, जिन्होंने वहाँ के दंगे को भड़काने का काम किया है, वहाँ के दंगे को भड़काया कि जिस तरीके से बिट्टू बजरंगी ने कहा कि तुम्हारा जीजा आ रहा है, कभी यूँ कहो कि बताया नहीं, माला तैयार रखना, तो इस किस्म की ये ओछी हरकत की है और ये गंदा काम किया है, तो उसका जवाब जो है वहाँ के लोगों ने दिया और देना भी चाहिए। जो आदमी इस तरीके से ऐसी गंदी हरकत बोल रहा है, जो जीजा है हकीकत में वो तो सौ बार कहो मैं तेरा जीजा हूँ, जिससे कोई ताल्लुक ही नहीं, इसको कौन कहलवाएगा। अब ये खड़े हैं, मैं किसी को कहने लग जाऊँ मैं तेरा जीजा हूँ, मैं थप्पड़ नहीं मारेगा वो। हाँ, तो इसी तरीके से इन्होंने दंगे को भड़काया है, भाईचारे को ख़त्म किया है और अब सरकार जो है आंख मीच करके, धर्म का चश्मा लगा करके एक तरफा कार्रवाई कर रही है। वहाँ गरीब मुसलमानों के जो है मकान तोड़े जा रहे हैं, उन्हीं के बच्चों को जो है गिरफ़्तार किया जा रहा है और जो दोषी हैं ये जो है जो है लाइव भी आ रहे हैं और अपनी वीडियो भी बना करके डाल रहे हैं, इनको पकड़ नहीं रहे। अभी इन्होंने पंचायत की गुड़गांव के अंदर, वहाँ इन्होंने प्रस्ताव पास किया कि अगर जिन्होंने उस इमाम को कत्ल किया है, अगर उन दोषियों को पकड़ने के लिए जाएंगे तो हम वहाँ जो है जो है प्रशासन से मुकाबला करेंगे। तो प्रशासन भी इनके सामने एक तरीके से फेल होता हुआ नज़र आ रहा है और इनसे घबरा रहा है, चूँकि ये सारा जो है ये प्रशासन देखने को तो सरकार, ये बीजेपी असल सरकार तो ये कच्छेधारी और ये जो है आरएसएस वाले और ये बजरंग दल वाले ये चला रहे हैं, कभी गौ हत्या के नाम पर, कभी किसी के नाम पर। अभी साउथ में जा कर के देख लो ना, खुद इनके मंत्री, खुद इनके एमपी एमएलए खुद कह रहे हैं कि आओ तुम्हें बीफ पार्टी देंगे, आ जाओ जिसको खाना है यहाँ पे आओ। हम तो जो है ना सरकार से मांग करते हैं कि जिस तरीके से आपने मोर को और दूसरी चीज़ों को राष्ट्रीय पशु जो है ना आपने घोषित किया है, इसी तरीके से गाय को राष्ट्रीय पशु जो है ना घोषित करो।
ताड़ी बजा दो भाई, बहुत बढ़िया बात।
हाँ, इसको राष्ट्रीय पशु घोषित करो। हाँ, क्यों नहीं करते? इसलिए अगर ये कर देंगे तो फिर रोटी सिकनी बंद हो जाएगी। राम मंदिर का मुद्दा छेड़ा इन्होंने, अगर करना चाहते तो बहुत पहले उसका फैसला कर सकते थे, लेकिन अगर चुल जलती आग में आपने पानी अगर डाल दिया तो फिर रोटी कैसे सिकेगी। हाँ, और अब जो ज्ञानवापी का मसला, कभी कुछ ना कुछ बस इसी तरीके से, चूँकि आपने एक कहावत तो वो सुनी है, जब बिटोड़ा गिरता है तो गोसे ही गिरते हैं उसके अंदर से, और तो कुछ थोड़े दूसरी चीज़ थोड़े ही गिरेगी। तो जब ये इस तरीके के वो करते हैं, जैसी इनकी सोच है, जो इनके मन में है वही बाहर निकल के आता है। हाँ।
तो देखो बहुत बढ़िया बात कही है और सारे भाइयों देखो क्लैपिंग करिए इस बात पे कि जो गौ माता है उसकी राष्ट्र पशु घोषित कर दिया जावे, क्योंकि गौ ना माता का वहाँ वो किसी भी जानवर की श्रेणी में नहीं आती, क्योंकि इसके अंदर 36 करोड़ देवी देवता निवास करा था। तो एक बार आप लगा रहे हो अपनी ओर तजार करा।
जो अपने स्टेज पर जयकारे लगाए हैं, जिंदाबाद के नारे लाए हैं, वो ला दे।
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई,
हम भाई भाई,
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई,
सब भाई भाई, सब भाई भाई।
इनकलाब इनकलाब इनकलाब, जय जवान जय जवान, हिंदुस्तान हिंदुस्तान हिंदुस्तान।
जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। जय किसान, जय किसान। जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।
तो देखो भाई बहुत बढ़िया बात की और बहुत कुछ थाने इसमें सीखने में मिला होगा कि एक सबसे बड़ा कोई जाति नहीं होता, कोई धर्म नहीं होता, सबसे बढ़िया है इंसानियत और इंसानियत ना महत्व दो। तो वीडियो ने ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दियो। बने रहिए आपके अपने चैनल Star Media Haryana पे। जय हिंद, जय हरियाणा, जय भारत।